नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर। आज एक और हम नई खेती के बारे में जानकारी लेकर आए हैं। आज जिस खेती के बारे में जानकारी देने वाले हैं वह neel ki kheti के बारे में है। नील का पौधा दो या तीन हाथ ऊंचा होता है। पत्तियां चमेली की तरह होती हैं और टहनियों के दोनों तरफ पत्तियां लगती हैं। छोटी छोटी होती हैं। फूल मंजरिये में लगते हैं। लंबी लंबी बबूल की तरह फलियां आती हैं। नील के पौधे की 300 लगभग प्रजातियां हैं, पर जिनमें से यह रंग निकाला जाता है वह पौधे भारतवर्ष के हैं और अरब, मिस्र तथा अमेरिका में बोए जाते हैं। भारतवर्ष नील का आदि स्थान है। यहाँ सबसे पहले रंग निकाला जाता था। नील एक रंजक है। यह सूती कपड़ों में पीलापन से निजात पाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। यह पाउडर तथा तरल दोनों रूपों में प्रयुक्त होता है। यह पौधों से भी तैयार किया जाता है और कृत्रिम रूप से भी तैयार किया जाता है। भारत में neel ki kheti बहुत प्राचीन काल से होती आ रही है। इसके अलावा नील रंजक का भी सबसे पहले से भारत में ही निर्माण एवं प्रयोग किया गया। नील के पौधे से नील दो प्रकार से निकाला जाता है, हरे पौधों से और सूखे पौधों से। कटे हुए हरे पौधों को गाड़ी हुई नांद में दबाकर रखते हैं और ऊपर से पानी भर देते हैं। बारह चौदह घंटे पानी में पड़े रहने से उसका रस पानी में उतर आता है और पानी का रंग धानी हो जाता है। इसके पीछे पानी दूसरी नांद में जाता है, जहां डेढ़ से दो घंटे तक लकड़ी से हिलाया या मथा जाता है। मथने का काम मशीन से भी होता है। मथने के बाद पानी निथारने के लिए छोड़ दिया जाता है और कुछ देर बाद पानी के नीचे बैठ जाता है और यही साफ कर लिया जाता है। यह प्राकृतिक रूप से उत्पन्न होने वाला है, इस पर ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, इसलिए इसकी खेती करने से आपको अच्छी आमदनी प्राप्त हो सकती है। और नील का रेट तो आप जानते ही होंगे।